इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Toujeo 300 U Solostar is a long-acting type of insulin used to treat types 1 and 2 diabetes mellitus in both adults and children. यह पूरे एक दिन के लिए शरीर में इंसुलिन का लेवल स्थिर करता है और ब्लड शुगर के लेवल को नियंत्रित करने में मदद करता है। यह डायबिटीज की समस्याओं को रोकने में मदद करता है। Toujeo 300 U Solostar can be prescribed alone or along with fast-acting insulin or other diabetes medicines. आपका डॉक्टर या नर्स आपको त्वचा के नीचे इसे इंजेक्ट करने का सही तरीका सिखाएगा। अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा को बताई गई खुराक के अनुसार ही नियमित रूप से इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके ब्लड शुगर का स्तर बहुत अधिक बढ़ सकता है, जो आपको गंभीर जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है। यह इलाज के प्रोग्राम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई एक स्वस्थ डाइट, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा का सबसे सामान्य side effect low blood glucose level यानी कि हाइपोग्लाइसीमिया है। इसकी रोकथाम के लिए हमेशा दवा की केवल सही खुराक को इंजेक्ट करना, नियमित रूप से भोजन करना और नियमित रूप से अपने ब्लड शुगर लेवल की निगरानी करना ज़रूरी है। अत्यधिक शराब पीने से आपके ब्लड शुगर लेवल में गिरावट भी हो सकती है। अन्य Side effects में लालपन, सूजन या हार्ड लंप यानी कि लिपोहाइपरट्रोफी जैसी इंजेक्शन लगने के स्थान पर एलर्जी शामिल है। इंसुलिन लेते समय कुछ लोगों का वजन बढ़ जाता है। जब आपका ब्लड शुगर का स्तर कम हो तो इस दवा का इस्तेमाल न करें। अगर आपको कभी भी किडनी, लिवर या हृदय से जुड़ी कोई समस्या रही है तो इलाज शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचना देनी चाहिए। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।